हेलो दोस्तों, आप देख रहे हो Fk guru channel. दोस्तों आज इस वीडियो में बात करने वाला हूं पांच ऐसे कारण के बारे में जिससे आपका फार्म बंद हो जाता है। अगर ये गलती आप कर देते हैं तो इससे आपका फार्म जो है बंद हो जाता है और अधिकतर फार्म बंद हो भी चुका है। तो आइए इसी वीडियो में, इससे पहले अगर चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो जल्दी से subscribe कर लीजिए और beal icon को भी दबा दीजिएगा। और उसके बाद अगर वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और comment आप करके कोई भी सवाल आप पूछ सकते हैं। तो सबसे पहला सवाल है दोस्तों कि आपको बकरी का चयन करना, यानी कि आपके क्लाइमेट के हिसाब से कौन सी बकरी आप पालिएगा कि आपको उसे प्रॉफिट हो और वो आपके क्लाइमेट में वो रह जाए। अब ये नहीं कि आपके क्लाइमेट में कुछ और है, क्लाइमेट आपका है और आप किसी और नस्ल को चयन कर ले यानी लेके आ जा रहे हैं, उसके बाद से आपको होता क्या है, वो मृत्यु हो जाती है बकरी, उससे आपको लॉस हो जाता है। तो सबसे पहले कारण है कि आप पता कीजिए, दो चार फार्म घूम घूमिए, आप अगल बगल देखिए कि कौन सा जो नस्ल है वो आपके फार्म के लिए सूटेबल है, आपके एरिया में आपके क्लाइमेट के हिसाब से सूटेबल है। उससे ये होता है कि आपको बीमारी कम आती है और वो आपको प्रॉफिट होने का चांस रहता है। अगर आप गलत नस्ल को चयन कर लेते हैं तो आपको लॉस ही होगा। दूसरा है वैक्सीनेशन। वैक्सीनेशन आपको जो डिवार्मिंग और वैक्सीनेशन, वैक्सीनेशन क्या है कि जो आपके किस मौसम के किस टाइम पर कौन सा वैक्सीनेशन देना है वो आपको पूरा नॉलेज होना चाहिए, जानकारी होना चाहिए। और डिवार्मिंग कब कब करना है वो आपको नॉलेज होना चाहिए, जानकारी होना चाहिए। या आप डॉक्टर से कनेक्शन करें या आप, आप ट्रेनिंग ले लें, ट्रेनिंग तो बहुत ही ज़रूरी है। तो ये चीज़ आपको जानकारी होना चाहिए। ये नहीं कि आप अभी गर्मी चालू हुआ तो उसके हिसाब से आप वैक्सीनेशन वैक्सीनेशन नहीं किए और या ठंडा चालू हुआ तो डिवार्मिंग चालू नहीं दिए। तो कब डिवार्मिंग करना है, कब वैक्सीनेशन करना है, किस चीज़ पे कब क्या करना है, ये जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। और इससे भी बहुत सा फार्म जो है बंद हुआ है। उसके बाद तीसरा है दोस्तों कि अगर आप अपने बिजनेस करना चाहते हैं तो सबसे पहले जानकारी होना बहुत ही ज़रूरत है हर चीज़ के बारे में। इसके लिए आप ट्रेनिंग कर लीजिए और ट्रेनिंग करने के बाद से और भी फार्म को आप घूमिए फिरिए, देखिए। उससे क्या होता है कि आपको नॉलेज होती है और आप एक bakri farm के बारे में अच्छी खासी हर चीज़ के बारे में जानकारी कर सकते हैं, क्या खिलाना है, क्या पिलाना है, कैसे रखना है, उसके बारे में जानकारी कर सकते हैं। और फार्म के ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि फार्म अगर आपका सही से नहीं बना है, सही से नहीं, यानी मान लीजिए ठंडा का मौसम या गर्मी का मौसम, हवा डायरेक्ट बकरी को लग रही है तो उससे बकरी को क्या होगा, उससे प्रॉब्लम होता है, बकरी बीमार पड़ेगी।
ठंडी हवा लगेगा तो बीमार पड़ेगी, या लू लग, गर्म हवा लगेगा तो लू लग जाए उससे बीमार पड़ेगी। अब दोस्त, दोस्तों चौथा जो कारण है वो सेल, यानी कि सेल जब करना हो किस टाइम पर आपको सेल करना है, ये नहीं कि जिस टाइम में यानी उसकी डिमांड है उस टाइम में आप सेल ना करके आप ऐसे टाइम में सेल करें जिससे आपको उस टाइप से पैसा आपको नहीं मिल पा रहा है, या फिर आपका जो बकरी है या बक, जो बकरा है आपका सेल नहीं हो पा रहा है। उससे क्या होगा कि जितने दिन आपके पास भी रहेगी वो खाने का जो खर्च होता है उससे बढ़ेगा और उससे आपको लॉस होता है। यानी देख लीजिए अगर होली है या बकरीद है उसमें आपको अच्छा मुनाफा बकरी यानी बकरा आप सेल करके अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान में देना है कि ये चीज़ आपको बहुत ही ज़रूरी है। उसके बाद जो है नेक्स्ट जो है आपको खिलाने पे, यानी जो दाना देते हैं या जो भी कुछ खाने पीने के लिए जो बकरा को देते हैं वो एक टाइमिंग होना चाहिए। और हर बकरी या बकरा या बच्चा को या ब्रीडर को या जो प्रेग्नेंट बकरी है अलग अलग उसको दाना होना चाहिए। खास करके जो प्रेग्नेंट बकरी है या जो ब्रीडर है यानी उसको अलग से और खास करके दाना चाहिए, क्योंकि उसको ज़्यादा ज़रूरत है उस खाने का। तो उस चीज़ को जो दाना देते हैं या फिर हरा चारा देते हैं एक टाइमिंग होना चाहिए उसके हिसाब से कि खाने पीने का एक टाइमिंग हो और क्या क्या देना है उसको अच्छा से साफ़ होना चाहिए, साफ़ सुथरा होना चाहिए खाने के लिए, यानी सबको टाइमिंग टेबल से हर चीज़ देना है आपको। बच्चा है तो बच्चा को कम देना है, बड़ा है तो बड़े को ज़्यादा देना है, और जो जो प्रेग्नेंट है उसके लिए अलग देना है, जो ब्रीडर है उसको अलग अलग देना है खाने पीने में। तो ये चीज़ आपको पांच पॉइंट देखना है। उसके बाद भी और भी बहुत सा पॉइंट है, जैसे आपके खास करके सबसे ज़्यादा बहुत से bakri farm पर है जो मेहनत नहीं करते, वो आदमी के ऊपर छोड़ देते हैं, उससे भी लॉस होती है। तो आपको जब नया फार्म करें उसमें खास करके आपको मेहनत करना है। अगर किसी और के ऊपर छोड़ दीजिएगा तो आपको लॉस तो पक्का निश्चित है, वो लॉस आपको होगा। तो दोस्तों ये पांच कारण थी जो आपको इस चीज़ पे ज़रूर देखना है, खाने पे, उसके बाद जो वैक्सीनेशन है या डिवार्मिंग है उस पर, आप या फार्म के ऊपर या फिर सेल में, ये सब चीज़ पे आपको बहुत ही आपको ध्यान देना पड़ेगा। ओके दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.